हमारे व्यूअर्स के कुछ सवाल। गर्भ धारण करना किसी भी महिला के लिए एक अलग एहसास होता है, लेकिन गर्भ धारण करने के साथ ही महिला के मन में कई तरह के सवाल भी उठते हैं, जैसे गर्भावस्था की प्लानिंग कैसे करें, क्या खाएं, कैसी दिनचर्या हो, क्या सावधानी बरतें आदि सवाल महिला के मन में होते हैं। इन सवालों के जवाब हम यहाँ आपको बता रहे हैं। अगर आप गर्भावस्था संबंधित सवाल पूछना चाहते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में जाके पूछ सकती हैं। तो पहला सवाल है, प्रेगनेंसी के शुरुआती एक दो महीनों में क्या खाना चाहिए? तो आपको हमारा जवाब था कि आपको अपने आहार में प्रोटीन, विटामिन और मिनरल्स को शामिल करना चाहिए। आपका आहार ऐसा होना चाहिए जिसमें पर्याप्त मात्रा में आयरन और फॉलिक एसिड हो। खाने में ताज़े फल, दाल, चावल, हरी सब्जियां, रोटी आदि खाना चाहिए। अब दूसरा सवाल था कि पेट टाइट लग रहा है, दर्द भी हो रहा है, इसके लिए कोई सलाह बताइए। तो हमने बताया था उनको कि ऐसी गंभीर स्थिति समस्याओं के लिए अपने चिकित्सक से सलाह लें, क्योंकि इन स्थितियों में बिना मरीज की स्थिति को जाने कोई सलाह नहीं दी जा सकती है। अब तीसरा सवाल है, डिलीवरी के बाद ब्लीडिंग नहीं रुक रही है, क्या करना चाहिए? तो बताते हैं आपको क्या करना चाहिए। अगर ब्लीडिंग नहीं रुक रही है तो किसी अच्छी चिकित्सक से तुरंत संपर्क करें और उन्हें विस्तार से अपनी समस्या बताएं। शरीर से लगातार अधिक मात्रा में खून निकलते रहने से दूसरी कई समस्याएं जैसे एनीमिया आदि भी हो सकती है। चौथा सवाल है, हमारे व्यूवर्स ने एक सवाल पूछा था कि मेरी वाइफ का आठवां महीना चल रहा है और मैं उसे चार महीने से अब तक रोज रात को एक गिलास दूध के साथ केसर पिलाता हूँ, कहीं इससे कोई नुकसान तो नहीं है? तो हमारा जवाब था, इसका जवाब ये है कि अगर आप अपनी पत्नी को रोजाना दूध पिलाते हैं तो यह उनके स्वास्थ्य के लिए बेहतर है, मगर कुछ खिलाने से पहले आप अपने डॉक्टर से सलाह जरूर लें, जिससे कि आपके बच्चे का कोई, आपके बच्चे पर कोई बुरा प्रभाव ना पड़े। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था हमारे व्यूअर्स ने, एक महिला ने पूछा था कि मुझे पीरियड्स तो नहीं आ रहा है लेकिन मेरा उल्टी करने का मन कर रहा है, बताइए मैं क्या करूं। तो इसका जवाब हमने बताया था कि कई बार प्रेगनेंसी पिल्स साइड इफेक्ट से भी उल्टी, मतली और चक्कर जैसे लक्षण महसूस होते हैं। अगर आपको पीरियड्स नहीं आ रहे हैं तो आप प्रेगनेंसी टेस्ट कर लें। इसके लिए अगर आप सुबह के पहले यूरिन से टेस्ट करती हैं तो रिजल्ट सटीक होने की संभावना बढ़ जाती है। मगर फिर भी अगर आपके पीरियड्स निश्चित दिन के पाँच दिन बाद भी नहीं आए हैं तो आपको जल्द से जल्द किसी डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए, भले ही किट टेस्ट में रिजल्ट नेगेटिव आया हो। हमारे व्यूअर्स ने ज़्यादातर हमसे पूछे गए दो क्वेश्चन ज़्यादातर पूछे गए हैं, तो आइए मैं बताता हूँ आपको कौन से क्वेश्चंस फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन कौन से हैं जो लोगों ने हमसे पूछे हैं, यानी कि महिलाओं ने हमसे पूछे हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो प्रेगनेंसी के दौरान सबसे सही आहार क्या हो सकता है? तो हमने इसका जवाब दिया था कि फुल वसायुक्त और दूध से बने उत्पादों जैसे दही, पनीर, छाछ, मक्खन, फ्रूट योगर्ट, चावल की खीर, फ्रूट कस्टर्ड, सेवई की खीर, गाजर का हलवा आदि भी आप ले सकती हैं। इसके अलावा आप दाल, फलियां, दाल, रोटी, अंडे, यही नहीं, आप आम, केला, चीकू, लीची व खजूर जैसे फल भी ले सकती हैं। इन सभी फलों को आप मिल्क शेक में भी डाल सकती हैं। फ्रूट स्मूदी विशेष रूप से केला, शहद और नट्स, आलू, शकरकंद, कोकेलेसिया, रतालू आदि भी बेहतरीन विकल्प है। आप उबले आलू, पिसे हुए पनीर और थोड़े मक्खन के साथ शकरकंद, अखरोट, बादाम, मूंगफली के बारीक पाउडर, सूखे मेवे, किशमिश, खजूर आदि को भी आहार में ले सकती हैं। अब दूसरा क्वेश्चन हमसे पूछा था ज़्यादातर लोगों ने कि गर्भावस्था में कब्ज की समस्या से बचने के लिए क्या खाना चाहिए। तो गर्भावस्था के दौरान कई महिलाएं कब्ज की समस्या से परेशान होती हैं, ज़्यादातर होती ही हैं, क्योंकि इस समस्या से समाधान के लिए ज़रूरी है कि आप अपने आहार में फाइबर की मात्रा बढ़ाएं, ज़्यादा से ज़्यादा पानी का सेवन करें। आपको ताज़े फल, सब्जियां, दलिया, जई, अंकुरित अनाज, भूरे चावल आदि को आहार में शामिल करना चाहिए। आप सुबह और रात को सोने से पहले गर्म या सादे पानी के साथ दो आलू बुखारा भी ले सकती हैं। इसके अलावा तले हुए व फ्राई खाद्य पदार्थों से परहेज करें, बाहर का खाना ज़्यादा ना खाएं। रोज़ाना आठ से दस गिलास पानी ज़रूर पिएं। पानी पीना आपको और आपके बच्चे के लिए बहुत ही आवश्यक है। अगर कब्ज गंभीर है तो फ़ौरन डॉक्टर को दिखाएं। तो यही दो क्वेश्चन थे जो हमसे पूछे गए थे ज़्यादातर। आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। तो चलता हूँ मैं, आपके लिए नया वीडियो लेकर आऊँगा एक अच्छा वाला। तब तक के लिए धन्यवाद।